आज का विषय है मांग पूर्ति का नया नियम। Totally new rule of demand and supply. पुराना नियम क्या था? मान लो किसी वस्तु का उत्पादन एक हज़ार यूनिट है, एक हज़ार चीज़ें बनती हैं मान लो, सपोज़ कोई टूथपेस्ट है और एक जगह पर एक हज़ार यूनिट बन रहे हैं, उसकी डिमांड भी एक हज़ार की है, उसकी कीमत मान लो बीस रुपये है, एक हज़ार ही डिमांड बनी रहती है, एक हज़ार ही उसका उत्पादन बना रहता है, तो कीमत बीस रुपये ही बनी रहेगी। अब अगर उत्पादन घट के किसी कारण से 500 रह जाए तो हर व्यक्ति टूथपेस्ट को खरीदना चाहेगा, दुकानों पर भीड़ लग जाएगी और लोग ज़्यादा पैसा देकर खरीदना चाहेंगे। ऐसे में कीमतें दुगनी हो सकती हैं, तीन गुनी भी हो सकती हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि डिमांड आधी हुई तो कीमत दूनी हो जाए, कीमत तीन गुनी भी हो सकती है, डेढ़ गुनी भी हो सकती है, जितने में सौदा पट जाए। हो सकता है कुछ लोग टूथपेस्ट की जगह पर नमक और तेल का मंजन करने लगे, कुछ लोग कोयले के चूरे का मंजन करने लगे, टूथपेस्ट का मोह छोड़ दें, कुछ लोग शिफ्ट कर लें, लाल दंत मंजन करने लगे, काला दंत मंजन करने लगे, बंदर छाप या गधा छाप या घोड़ा छाप जो भी कोई मिलता हो <laughs> उनको वो करने लगे, ये भी हो सकता है। तो कहो डिमांड ना बढ़े, ये भी संभावना है। ये डिपेंड करता है कमोडिटी पर। एसेंशियल कमोडिटी अगर है तो उसकी तो कीमत बढ़ेगी ही बढ़ेगी। मान लो कि अगर एसेंशियल है बिल्कुल, जिसके बिना गुजारा हो ही नहीं सकता, जैसे कि पेट्रोल है, उत्पादन कम होगा तो मांग बढ़ेगी और मांग बढ़ते ही उसकी कीमत बढ़ जाएगी। अब अगर कोई कंपनी प्रोडक्शन उतना ही कर रही है, मांग घट जाती है किसी भी कारण से, लोगों को दूसरा प्रोडक्ट पसंद आ जाता है, <clears throat> लोगों को कोई दूसरी चीज़ पसंद आ जाती है, दूसरा ब्रांड पसंद आ जाना एक कारण है, ये पुराना नियम हम बता रहे हैं। दूसरा ब्रांड पसंद आ जाना एक कारण है और दूसरा कारण है कि प्रोडक्ट ही बदल देना। अब ये प्रोडक्ट यूज़ ही नहीं करेंगे, अब हम कुछ और यूज़ करेंगे। जैसे अभी हमने बताया था कि टूथपेस्ट यूज़ ही नहीं करेंगे, मंजन यूज़ करेंगे, या इस ब्रांड का नहीं उस ब्रांड का इस्तेमाल करेंगे। तो ये शिफ्टिंग होती है, ये भी हो सकता है। लेकिन अगर कस्टमर की डिमांड एक हज़ार टूथपेस्टों की है और कंपनी दो हज़ार बनाने लगती है सोच के कि डिमांड बढ़ेगी और वो बिक नहीं रहे हैं, तो कंपनी अपने दाम कम कर देगी। इसको सादा शब्दों में डिफ्लेशन कहते हैं, मुद्रा अवस्फीति, और कीमत बढ़ने को साधारण शब्दों में मुद्रा स्फीति कहते हैं, इन्फ्लेशन।
ये मांग और पूर्ति का पुराना नियम है, लेकिन जब से थेलर ने तीन चार साल पहले नोबेल पुरस्कार जिन्हें मिला था <clears throat> नज थ्योरी के ऊपर, उन्होंने अपना सिद्धांत दिया। इसका इंट्रोडक्शन हमने फ्री चैनल पर दे दिया हुआ था, लेकिन ज़्यादा लोगों ने वीडियो ही नहीं देखा, इतना इंपॉर्टेंट वीडियो, तो फिर मैंने उसको हाइड कर दिया वीडियो को। हिडन वीडियो है और आपको जो हिडन वीडियोस मिले हुए हैं आगे और भी मिलते रहेंगे, तो उनमें शायद वो आपको मिल जाए। मैं गारंटी नहीं कर सकता कि वो डिलीट कर दिया हो या कभी-कभी गुस्से में आके डिलीट भी कर देते हैं। हिडन वीडियोस भी बहुत मिलेंगे, चिंता मत करना। अभी बीच में हम अपलोड नहीं कर रहे हैं, लेकिन आगे बहुत अपलोड होने हैं। तुम ही लोगों के लिए हैं हिडन वीडियोस, और किसी के लिए नहीं है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि अभी यही वीडियोस आप लोग नहीं देख रहे हैं, तो हिडन का बोझ क्यों डाला जाए अभी। तो थेलर का सिद्धांत जब आया तो ये आया कि मांग और पूर्ति। थेलर के पहले एक और सिद्धांत आया, किसी वैज्ञानिक का सिद्धांत नहीं है, अर्थशास्त्री का सिद्धांत नहीं है, लेकिन एक सामान्य ज्ञान का सिद्धांत है, dynamic theory of demand and supply. Dynamic theory ये होती है कि डिमांड एंड सप्लाई बढ़ने की दर पर डिपेंड करता है। मान लो डिमांड जो है वो एक हज़ार से ग्यारह सौ होती है एक महीने में, अगले महीने ग्यारह सौ से बारह सौ होती है, फिर तेरह सौ होती है, चौदह सौ होती है। अर्थमेटिक सीरीज में डिमांड बढ़ रही है, तो सप्लाई भी अर्थमेटिक सीरीज में अगर बढ़ती है, यानी एक हज़ार यूनिट, ग्यारह सौ यूनिट, बारह सौ यूनिट, तेरह सौ यूनिट, तो कीमत भी स्थिर रहेगी। लेकिन अगर डिमांड बढ़ रही है लॉगरिथमिक स्केल में, गुणात्मक श्रेणी में, यानी कि जो मांग बढ़ रही है, अगर एक हज़ार से दो हज़ार यूनिट हो जाती है, तीन हज़ार यूनिट हो जाती है, तो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। लेकिन सप्लाई अगर अर्थमेटिक सीरीज में बढ़ रही है, यानी हज़ार के बाद बारह सौ सप्लाई हुई, तेरह सौ हुई, चौदह सौ हुई, तो कीमतें बेतहाशा बढ़ेंगी। ये डायनेमिक थ्योरी है। यानी इसमें डिमांड बढ़ना और सप्लाई बढ़ना केवल अंतर से नहीं है, बढ़ने की दर से है। ये उसी प्रकार है जैसे फिजिक्स में त्वरण होता है, एक्सेलरेशन, यानी गति के बढ़ने की दर, ऐसे ही डिमांड बढ़ने की दर और सप्लाई बढ़ने की दर, rate of increasing supply and rate of increasing demand, ऐसी डिक्रीजिंग में भी होता है। फिर इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का भी होता है। हो सकता है डिमांड इंक्रीजिंग और हो और हो सक, देखो ये जो एलेक्सा बोलने लगी है demand और सप्लाई पे,
Okay, I found this on the web for demand or supply rate of increasing supply and rate of increasing demand. Check it out.
ये बड़ी गड़बड़ बात है, मैंने पूछा भी नहीं है और वो बकबक करना शुरू हो जाते हैं ये लोग जो हैं।
एलेक्सा और वो सीरी जो है, ये बहुत बकवास चीज़ है, ये बहुत इडियोटिक और इरिटेटिंग है और न इसके ऑफ़ करने का कोई सिस्टम मिलता है। बोलते बोलते बीच में ये पकड़ लेते हैं शब्द और उसके ऊपर विकीपीडिया से बकबक बकबक शुरू हो जाते हैं फ़ोन के अंदर। ये आजकल की इंटरफेरेंस है ज़बरदस्ती की। अब इसी से तुम समझ सकते हो कि हमारी सारी बातें ये लोग सुनते हैं। मतलब फ़ोन के ऐप और फ़ोन और सब सारी बातें सुनते हैं। चलो, अब जो है, जैसा संसार है उसी में तो जीना है और क्या कर सकते हैं। टोटल ऑफ़ कर दो तो उसका फ़ायदा ही क्या है फिर। तो डायनेमिक थ्योरी जो है वो ये है कि दर देखी जाती है। अब आते हैं थैलर की बात पर, नज। नज का मतलब है सेंटर ऑफ़ अट्रैक्शन, समझने के लिए केंद्र आकर्षण का केंद्र बिंदु। तो आजकल व्यापारी उसी चीज़ को हमें ज़बरदस्ती टिका देता है। नाम बदल के, रैपर बदल के, पैकिंग बदल के, नज क्रिएट करके, यानी तरह तरह के विज्ञापन देकर, कौ सौरव गांगुली से विज्ञापन दिलवा दे। मुझे ज़्यादा क्रिकेटर्स के और सबके नाम नहीं पता है, लेकिन जो पता है, जो ध्यान में आ गया, उससे अनुष्का शर्मा से दिलवा दे। ना क्रिकेटर से ही क्रिकेटर की तो हैं, तो उनसे दिलवा दे विज्ञापन। अमिताभ बच्चन की आवाज़ में विज्ञापन दिलवा दे, उनकी तो आवाज़ में ही बहुत दम है। अगर उन्होंने हाँ करके कह दिया कि ये ख़रीद लो तो हम चॉकलेट भी ख़रीदने को तैयार हो जाते हैं। कुछ मीठा हो जाए के नाम पर अपने परंपरागत पेड़े भूल जाते हैं और चॉकलेट से कुछ मीठा हो जाए की बात करते हैं। दिवाली पे चॉकलेट देने लगते हैं, केवल अमिताभ बच्चन ने कहा इसलिए। अरे उनका तो धंधा है, वो तो पैसा लेते हैं इस बात का, उससे क्या मतलब है, जो तुम्हें अच्छा लगे वो करो। लेकिन नहीं, हम लोग अमिताभ बच्चन के इतने गुलाम हैं, उनकी आवाज़ के गुलाम हैं, उनके व्यक्तित्व के गुलाम हैं। ये गुलामी पता नहीं क्यों है, मैं तो नहीं करता किसी गुलामी, लेकिन लोग करते हैं, उनके गुलाम हैं। अभी एक छात्र ने मुझे लिखा, बिना मतलब के कुछ न पूछना था, सिर्फ इतनी गुरुजी प्रणाम, आपकी कृपा बनी रहेगी तो मैं आईएएस हो जाऊंगा। मैंने कहा न तुम मेरे बैच में हो, न मैं तुम्हें जानता हूँ, मेरी कृपा से कोई आईएएस नहीं होता। लोग इतने, मैं तो एक शब्द कहूँ थोड़ा सा अजीब लगता है, कहना नहीं चाहता हूँ, लेकिन लोग इतने मूर्ख हैं कि वो उन्हें वो ये समझते हैं कि किसी की कृपा से जो है कुछ हो जाएगा। ये लोग जो है अमिताभ के भी भक्त हैं, सचिन तेंदुलकर के भी भक्त हैं, उनको भी गॉड मानते हैं, इसके भी भक्त हैं, उसके भी भक्त हैं, चेतन भगत की भी किताबें पढ़ डालते हैं सारी, उनके भी भक्त बने पड़े हैं। और यही लोग जो हैं वो सरासर झूठ बोलने वाले विकास दिव्यकीर्ति टाइप के लोगों के भी भक्त बने पड़े हैं, जो कहते हैं कि वो आईएएस में पहले प्रयास में सफल हो गए थे, लेकिन पद कभी नहीं बताते हैं कि किस पद पे गए थे। भाई सफल हो गए तो पद बताइए, अगर है हिम्मत तो ओपन चैलेंज है। लेकिन भक्त बड़े पड़े, भरे पड़े, मिलियंस भक्त हैं एकदम से। ये अव्वल दर्जे के मूर्ख लोग जीवन में सदैव अपना पैसा लौटाते हैं। तो ये नज क्रिएट करना है, नज क्रिएट करना यानी कि आकर्षण पैदा कर देना, बाकी तो आदमी बेवकूफ़ है ही है।
थैलर के सिद्धांत का एक जो पहला, पहली थ्योरी जो उन्होंने नहीं कही है, जो मैं कह रहा हूँ कि कंज्यूमर बेवकूफ़ है, एकदम इडियट है बिल्कुल। उसको मूर्ख बनाओ और बस लूट लो तो उसको मूर्ख बनाया जाता है। आजकल अगर पर्पल कलर ज़्यादा चल रहा है तो हर चीज़ में पर्पल, विज्ञापन में पर्पल, हर जगह पर्पल। अगर यूनिकॉर्न पे बच्चे फिदा हैं तो यूनिकॉर्न कहीं ना कहीं ला दिया जाता है। जब पूरी में शॉपिंग करके निकलते हैं तो जहाँ पेमेंट करने चलते हैं वहाँ ग्लास के बहुत सारे काउंटर लगे होते हैं। <clears throat> जिन काउंटर्स पर वो चीज़ें बिकती हैं जो अभी तक आपने नहीं खरीदी हैं और छोटी छोटी तमाम सारी चीज़ें, जैसे बहुत सी ज़रूरत की चीज़ें, नेल कटर्स हैं या छोटे छोटे ब्रशेज़ हैं या चॉकलेट टॉफ़ीज़ हैं या इसी तरह के पफ केक्स हैं, कप केक्स हैं इस तरह की चॉकलेट्स हैं, जो लास्ट में आपको लगता है कि ये भी ख़रीद लें, जो कि नॉर्मल शॉपिंग लिस्ट में आपकी में नहीं थी, तो ये नज है, इसको नज पॉइंट कहते हैं। कैश काउंटर पे जो तमाम सारी चीज़ें डिपार्टमेंटल स्टोर में लगी रहती हैं। ऑनलाइन शॉपिंग में भी ये नज क्रिएट की जाती है, वो सब माल बेच दिया जाता है जो नॉर्मली आप नहीं खरीद रहे होते हैं। जब आप चेकआउट करते हैं तो उसमें आता है कि शायद आप ये भूल गए हैं, ये भी खरीदिए, ये भी खरीदिए, वो सजेशन आते हैं बहुत सारे चेकआउट करने के पहले। पहले दुकानदार जब बेचा करते थे तब भी वो इस तरह से दिखाते थे कि, कि सर एक ये प्रोडक्ट और देख लीजिए, एक ये चीज़ और देख लीजिए। साड़ी वाले अक्सर ये धंधा अपनाते हैं, चलते चलाते दो तीन बहुत बेहतरीन किस्म की चीज़ें दिखाएँगे जो आदमी खरीद ही ले को किसी न किसी तरह। महिलाएँ जो आती हैं उनकी निगाह पड़ जाए तो फिर वो खरीदे बिना रह नहीं सकती। मैं तो भुक्तभोगी हूँ, खैर मैं जानता हूँ। मेरी पत्नी अच्छे से शॉपिंग करके दो साड़ियाँ बहुत कॉस्टली खरीद के जब उठी तो उन दो साड़ियों की कीमत से भी ज़्यादा कीमत की एक साड़ी उसने ऐसी दिखाई कि वो इतनी फ़िदा हो गई, उन्होंने बिल्कुल नहीं कहा ख़रीदने के लिए, लेकिन मैंने सोचा कि इनका मन इस पर अटक गया है, तो मैं घर से वापस आया, क्रेडिट डेबिट कार्ड लेकर, क्रेडिट कार्ड तो मैं यूज़ नहीं करता, फिर वो साड़ी खरीद के उनको सरप्राइज़ दिया। लेकिन कुल मिला के वो आदमी अपनी सत्तर हज़ार की साड़ी बेचने में सफल हो गया। साठ हज़ार की हम लोग पहले खरीद चुके थे, सत्तर हज़ार की साड़ी वो बेचने में सफल हो गया। ये नज थ्योरी है। यहाँ पर ना डिमांड है ना सप्लाई है। रीज़न है डिमांड तो थी ही नहीं, जब हमने देखी ही नहीं जो चीज़ तो उसकी डिमांड कहाँ से होगी। फ्लिपकार्ट अमेज़ोन खोलते हैं तो तुरंत ही बहुत सारे प्रोडक्ट हमें दिखाई देते हैं, तो हमें पता लगता है हमारे पास फ़ोन होता है फिर भी हम एक फ़ोन खरीद लेते हैं कि भाई ये जो आया है इसका जो रिफ्रेश रेट है वो 120 है, हमारा फ़ोन तो जो है 60 का है, 90 वाला बेहतर होगा, ज़्यादा अच्छा दिख, भगवान जाने क्या अच्छा दिखता होगा। मैंने तो सब करके देख लिया, एमोलेड डिस्प्ले केवल अच्छा दिखता है बाकी डिस्प्ले से, सुपर एमोलेड जो सैमसंग का होता था, बाकी तो सब एक से ही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे रिफ्रेश रेट कितना, जिन्हें गेम खेलना है उनकी बात अलग है।
लेकिन है, चल रहा है धंधा पानी, इसी बात पे चल रहा है। तमाम चीज़ों में हमें ये कहा जाता है कि आप ये करिए तो आप बहुत बेहतर, बेहतरीन एक्सपीरियंस पाएँगे, जबकि सच बात है उसका कोई बेहतरीन एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन हम वो चीज़ खरीद लेते हैं। ये, यही नज क्रिएट करना। तो डिमांड एंड सप्लाई का नया नियम ये, क्रिएट डिमांड। पहले का नियम ये था डिमांड is there, पहले का नियम था डिमांड ऑलरेडी एग्जिस्ट। अब का नियम ये है सप्लाई करो और डिमांड पैदा करो। एक और चीज़ है, पहले से किसी चीज़ के लिए नज क्रिएट कर देना। यहाँ गाजियाबाद में पहले एक टाटा का एक इंटरनेट सर्विस आई थी, मुझे याद नहीं है उसका क्या नाम था। तो सारे सड़कों पे एक शब्द लिखा हुआ बोर्ड लगे हुए थे, लाइटेड बोर्ड, उन पर लाइटें जल रही थी। डेफिनेटली करोड़ों रुपया खर्च किया होगा पूरे हिंदुस्तान में और कहो अरबों किया हो। सबके मन में एक चीज़, मान लो फॉर एग्जाम्पल वो शब्द आर था, मान लो, अब हमें नहीं याद है वो शब्द क्या था, तो हर एक के दिमाग में आ गया कि आर क्या है, R coming soon, R coming soon. अब हर आदमी इंतजार कर रहा है कि आर ना हुआ जो है उनका पहला पुत्र हो गया कि जो जल्दी इस दुनिया में आने वाला है, सब आर के इंतजार में। फिर धीरे से आया on twenty fifth of January R is coming, on Republic Day you will see R. तो आर, इसके बाद वो आर नाम से कोई कंपनी लॉन्च की उन्होंने और उसका आईपीओ लॉन्च किया और धड़ाधड़ सब बिक गया, ओवर सब्सक्राइब हो गया, सीधा सीधा इस तरह से हुआ। नहीं, टाटा का नहीं था, रिलायंस पेट्रोलियम का था मेरे ख्याल से, जबकि उससे हमें कोई ख़ास मतलब नहीं था, पेट्रोल कहीं भरा है और रिलायंस पेट्रोलियम ने इस पूरे खर्चे को निकाला। ये कह के कि हमारा पेट्रोल ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा बढ़िया चलता है, ये कह के दस रुपया महंगा पेट्रोल बेचा था। अब हमें याद आ गया, रिलायंस पेट्रोलियम था। उसका जो आईपीओ था, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, जो शेयर था, इतनी जल्दी बिका और इतनी जल्दी प्रीमियम पे गया। हालांकि बाद में सब गड्ढे में चला गया, उनके सारे पेट्रोल पंप भी बंद हो गए, दोबारा फिर खुले और इन पे बहुत घटिया माल मिलता है, ये मैं पहले बता दूं। मेरी गाड़ी में एक बार रिलायंस का पेट्रोल पड़ा तो गाड़ी का इंजन सीज होते होते बचा, उसमें पानी मिला हुआ था। बहुत शिकायत की, कुछ कुछ नहीं हुआ। अब मुकदमा मुकदमा दायर करते तो बात अलग है, लेकिन प्रमाण नहीं मिलता तो वही लोग जीत जाते, हमारे पैसे लाखों रुपया खर्च हो जाते फालतू में। लेकिन रिलायंस से सावधान, Reliance Petroleum is not good, they are cheaters, super cheaters. ये अंबानी बड़े आदमी ऐसे ही नहीं बने हैं, बहुत लूटते हैं ये लोग। तो लेकिन अब आप लोगों को फ्री इंटरनेट दिया है इन्होंने बरसों, इसलिए तो उसकी कीमत भी तो निकालेंगे आखिरकार। आप ही लोगों को दिया, मैंने तो नहीं रिलायंस यूज़ किया कभी भी। आज मैं यूज़ करता हूँ इंटरनेट तो आठ सौ चौबीस रुपये महीना देता भी हूँ उसके, कोई फ्री व्री यूज़ नहीं करता मैं। मेरी कभी भी आस्था फ्री फ्री में कभी नहीं रही है। जो मिल रही है फ्री चीज़ वो अलग बात है, जो यूं ही मिल रही, लेकिन प्रयास करके, जैसे रिलायंस का फ्री का फ़ोन तो हमें ख़रीदना पड़ता था और रिलायंस का फ्री रिचार्ज कराना पड़ता था, मतलब फ्री ही सही लेकिन कराना तो पड़ता था, मैंने कभी नहीं कराया। मैं प्रयास करके फ्री चीज़ नहीं लेता। मुझे ऐसा लगता है जैसे धर्मशाला में मुफ्त खाना बट रहा हो तो लाइन में लग के वो फ्री लेने जा रहे हैं, तो ये भिक्षावृत्ति मेरे अंदर नहीं रही कभी भी।
मैंने टाटा इस्तेमाल किया, मैंने एयरटेल इस्तेमाल किया, वोडाफोन मैंने कभी इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन एयरटेल इस्तेमाल किया सदैव, सारे फ़ोन में, सब में। और मैंने कभी भी रिलायंस का फ्री जो इंटरनेट है मैंने यूज़ नहीं किया। अब जब इनका फाइबर आया है, जो इनका प्लान है, वो मैं यूज़ करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, पैसे देता हूँ ठोंक के अंबानी को और अंबानी से सर्विस लेता हूँ। अंबानी तो मेरी सेवा में लगे हुए हैं, अच्छी बात है, लगे रहना चाहिए, लाला लोग हैं, और क्या करेंगे, हमारी सेवा ही करेंगे ये लोग। तो ये आजकल की नज थ्योरी है, ज़बरदस्ती ग्राहक को वो बेच देना जो वो ख़रीदना नहीं चाहता, एक शब्द एक लाइन में ये समझ लीजिए। तो आज के लिए इतना ही।